नमस्कार, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sandesh Institute में और मैं हूं sarvesh Srivastava. और आज के इस क्लास में मैं आपको direction test के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको पढ़ाने वाला हूं ताकि Railway Group-D के एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चन जो है बार बार पूछे जाते हैं। इस क्वेश्चन में आपको जो है एक से दो नंबर के क्वेश्चन जो है आपको एग्जाम्स में आपको मिल जाएंगे। सो चलिए हम क्लास को स्टार्ट करेंगे। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आप आपने हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपने हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ बगल में बेल आइकन है उसको भी आप प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह की लगातार और इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आपको मिलता रहे। सो चलिए हम आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे इस क्वेश्चन को कराने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक कंसेप्ट में आपको बता दूं कि direction test में दिशा परीक्षण में क्या होता है कि पहले आपको दिशा का ज्ञान होना ज़रूरी है। जब तक आपका दिशा का ज्ञान नहीं होगा तब तक जो है आप इस तरह के क्वेश्चंस को जो है आप नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले मैं आपको दिशा के बारे में कुछ मैं आपको बता दूं कि दिशा जो होती है मुख्य रूप से आपके चार दिशाएं होंगी, जो कि उसको अपने कॉपी पर मेंशन करने के लिए आप उसको कैसे मेंशन करेंगे आप सभी को पता है। लेकिन मेंशन करने में कभी-कभी क्या होता है कि बच्चा जो है कभी-कभी गलत कर देता है, जिसकी वजह से जो क्वेश्चन भी आपके गलत हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो है आपको पूरब को रखना है, यहाँ पर रखेंगे पश्चिम को, पश्चिम रखेंगे, इधर रखेंगे उत्तर को और इधर रखना है दक्षिण को। ध्यान देंगे चार दिशाएं, इधर बायां साइड आपको होगा पूरब, इधर होगा पश्चिम, इधर ऊपर, ठीक है, ऊपर जो होगा उत्तर होगा और नीचे जो होगा दक्षिण दिशा होगी, ठीक है। और इस दिशा से ही ये जो चार दिशाएं हैं, इसी चार दिशा से direction test का, दिशा परीक्षण का सभी क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं, ठीक है। तो आप बहुत ही आसानी से आप इसको लगाएंगे। चलिए मैं आपको प्रैक्टिस में कराता हूं आपको। और क्वेश्चन जो है स्क्रीन पर दिख रहा होगा। यहाँ पर आप देखेंगे पहला क्वेश्चन जो होगा, उत्तर की ओर मुख करके गोपाल 20 मीटर चलता है। एक लड़का है जो कि जिसका नाम है गोपाल, 20 मीटर जो है उत्तर की ओर चलता है। उत्तर मतलब ऊपर की तरफ चलता है। कितना चलता है? तो 20 मीटर चलता है। पुनः वो बाएं मुड़ता है और 40 मीटर चलता है। बाएं मुड़ने के बाद यहाँ पर जो देख रहे हैं ये बाएं मुड़ेंगे तो 40 मीटर की दूरी तय हुआ है। बाएं मुड़ने के बाद फिर वो बाएं मुड़ता है और 20 मीटर चलता है। दोबारा बाएं मुड़ रहा है, बाएं मतलब अब इधर की तरफ जा रहा है, बायां ये होगा, तो 20 मीटर की दूरी इसने तय कर लिया है। यहाँ से 20 मीटर की इसने दूरी तय किया। उसके बाद फिर वो दाएं मुड़ता है और 20 मीटर चलता है, फिर दाएं मुड़ रहा है। इसी में आप कंफ्यूज हो जाएंगे। फिर ये बायां होगा, फिर ये दायां होगा। तो ये 20 मीटर की इसने दूरी तय कर लिया है। अब वो कह रहा है कि बताइए कि ये प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है, प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है। तो आप जो देख रहे हैं एक बार ऐसे चला है, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे चला है। तो आप देख रहे हैं कि जो दूरी यहाँ पर होगी वही दूरी तो यहाँ पर भी होगी, यानी कि यहाँ पर 40 मीटर चला है तो यहाँ भी तो 40 मीटर ही चला होगा। इसकी जो दूरी होगी ये 40 मीटर ही होगी। तो इतना दूरी प्लस इतना दूरी, तो इसकी दूरी होगी 40, और यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी कितनी है तो 20 मीटर है। तो इसका टोटल हो जाएगा दूरी कितना, 60 मीटर हो जाएगा। ठीक है, यानी कि वह गोपाल जो है अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है तो 60 मीटर की दूरी पर है। ठीक है, समझ में आ रहा होगा आप सभी लोगों को। आ रहा है कि मोहित दक्षिण की ओर 5 मीटर चलता है। मोहित जो है दक्षिण की ओर 5 मीटर चलता है। दक्षिण मतलब नीचे की तरफ कितना चल रहा है, 5 मीटर चल रहा है। उसके बाद दाएं मुड़ता है और 3 किलोमीटर चलता है। दाहिने मुड़ने के बाद ये होगा बायां, ये होगा दाहिना इसका, तो 3 मीटर चल रहा है। पुनः वो दाहिने मुड़ता है और 5 किलोमीटर चलता है। दाहिने मतलब कि ये होगा बायां, ये होगा दाहिना, तो ठीक इसी के इक्वल जो है जा रहा है। तो ये हो गया आपका 5 मीटर की दूरी। कह रहा है कि अब बताइए कि अब वो अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है। ठीक है, तो एक बार ऐसे चला, फिर ऐसे चला, फिर ऐसे चला, मतलब कि 3 किलोमीटर की जो यहाँ पर दूरी है वही दूरी तो यहाँ पर भी होगी। ठीक है, और ये 5 किलोमीटर, ये 5 किलोमीटर, ये बराबर है इसके, तो ये बराबर होगा इसके।
ठीक है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी हो गई हमारी तीन मीटर। तो उसकी जो दूरी मतलब कि वो अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है, तो तीन मीटर की दूरी पर है। चलिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर दिख रहा होगा आपके कि अशोक किसी बिंदु से पी से दक्षिण की ओर 20 मीटर चलता है, दक्षिण दिशा में 20 मीटर चलता है, जिसका नाम है अशोक। 10 मीटर में चला दिया यहाँ से इसको, 10 मीटर चल चुका है। उसके बाद वह 20 मीटर पश्चिम की ओर जाता है, 20 मीटर पश्चिम की ओर, पश्चिम की ओर चलता है 20 मीटर। चलिए चला दिया। इसके बाद 10 मीटर दक्षिण की ओर जाता है, दक्षिण दिशा में 10 मीटर मतलब कि नीचे की तरफ 10 मीटर दक्षिण दिशा में चला। इसके बाद वह 20 मीटर पूर्व की ओर जाता है, इसके बाद 20 मीटर जो है पूर्व की ओर जाता है, 20 मीटर पूर्व की ओर जा रहा है। 20 मीटर मतलब कि आप यहाँ से जो है 10 मीटर दक्षिण की ओर जाता है, इसके बाद 20 मीटर पूर्व की ओर जाता है। पूर्व दिशा मीन्स आप देखेंगे इधर की तरफ कितना चला, तो 20 मीटर चला। इसके बाद अंत में वो दस सॉरी अंत में वह 5 मीटर दक्षिण की ओर चलकर, 5 मीटर दक्षिण की ओर, 5 मीटर दक्षिण मतलब नीचे की तरफ दक्षिण दिशा में चलकर पी क्यू तक पहुंच जाता है। बताइए कि पी और क्यू की सीधी दूरी कितनी है, पी और क्यू की सीधी दूरी कितनी है, यानी कि ये हो गया पी और ये हो गया क्यू। ध्यान देंगे, यहाँ पर ऐसे चला, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे आपका, तो यहाँ पर 10 मीटर, यहाँ पर 5 मीटर, ठीक है, यहाँ पर 10 मीटर तो यहाँ भी तो 10 मीटर होगा। जो इसकी दूरी है यह भी इसकी दूरी है, जो इसकी दूरी होगी वही दूरी इसकी भी होगी, ठीक है। तो इसको मैं ऐसे इसको मैं मिला देता हूँ, तो ये हो गया 10 मीटर। तो आप इसको कैलकुलेट कर देंगे कि 10 इसकी दूरी होगी और 10 इसका दूरी हो गया और 5 इसका दूरी हो गई, तो टोटल हम लोगों का दूरी कितना हो गया, 25 मीटर हो गया। अर्थात P और Q की दूरी कितनी हो जाएगी, 25 मीटर हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन जो है आप कितने आसानी से आप लगा पा रहे हैं। बस आपको ध्यान क्या देना है, आपको इस दिशा के बारे में ध्यान देना है कि दिशा आपको जानकारी रहेगी, इस तरह के क्वेश्चन को आप लगा सकते हैं। इसमें क्या होता है कि कभी आपको दिशा पूछता है और कभी जो है आपको उसकी दूरी पूछता है। तो दूरी और दिशा में आपको क्या होगा कि दूरी मतलब कि उसकी स्टार्टिंग बिंदु और उसकी अर्थात स्टार्टिंग मतलब प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु का बीच का दूरी पूछेगा। और कभी आपका ये होगा कि कोई व्यक्ति जो है आपका उत्तर दिशा में जा रहा है, फिर इधर से बाएं घूम रहा है, दाएं घूम रहा है, तो उसका जो है वो दिशा पूछेगा कि वो किस दिशा में है आपका। चलिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर दिख रहा होगा आपके। आग, आगे देखेंगे, अशोक 8 किलोमीटर दक्षिण की तरफ गया, 8 किलोमीटर दक्षिण दिशा में, 8 किलोमीटर दक्षिण दिशा में गया, पश्चिम मुड़कर वो 3 किलोमीटर चला, यानी कि वहां से जो पश्चिम मुड़ रहा है, पश्चिम मुड़कर 3 किलोमीटर चला, वह फिर उत्तर की ओर मुड़ा और 5 किलोमीटर चला, उत्तर की ओर मुड़ा, उत्तर की ओर मुड़ा और चला कितना, 5 किलोमीटर। अंत में वो पूर्व दिशा की ओर मुड़ा, अंत में वो पूर्व दिशा की ओर मुड़ा और 3 किलोमीटर चला, पूर्व दिशा में, पूर्व में चला 3 किलोमीटर आपका, मतलब ठीक इसके बराबर 3 किलोमीटर चला। अशोक शुरू हुए स्थान से अब किस दिशा में है? ठीक है, यानी कि शुरू हुए शुरू हुए स्थान से किस दिशा में है, तो पहले फिर ऐसे चला, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे चला आपका जो है। तो शुरू हुए स्थान से मतलब कि यह जो है इसकी स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ था आपका, प्रारंभिक बिंदु यहाँ था। तो प्रारंभिक बिंदु से जब आप देखेंगे आप इधर, तो यह कहाँ पर पहुँच चुका है, मतलब कि नीचे की तरफ दिखा रहा है। तो नीचे कौन कौन सी दिशा होती है, दक्षिण दिशा होती है। यानी कि यह व्यक्ति इसको यहाँ पर खड़ा कर देते हैं और प्रारंभिक बिंदु से वो देख रहा है कि अंत में वो किस दिशा की तरफ आपका खड़ा है। तो उसने देखा कि ये आपका जो है दक्षिण दिशा की तरफ है, मतलब कि नीचे की तरफ आपका दिख रहा है ये। तो ये नीचे कौन सी दिशा होती है आपकी, तो दक्षिण दिशा होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन हम चलिए अगला क्वेश्चन हम यहीं पर करा देते हैं।
कह रहा है कि एक पुरुष ने पश्चिम की ओर चलना प्रारंभ किया, पश्चिम की ओर चलना प्रारंभ किया, पश्चिम की ओर चलना प्रारंभ किया। वह दाहिने मुड़ा और वह दाहिने मुड़ा, इसके बाद चलने के बाद क्या है कि दाहिने मुड़ रहा है, बायां दाहिना, दाहिने मुड़ा, फिर दाहिने मुड़ा, एक बार फिर दाहिने मुड़ा, मुड़ना है आपको, बायां दाहिना, ठीक है, दाहिने मुड़ा, अंत में बाएं मुड़ा, ठीक है, बायां ये होगा इसका, अंत में बाएं मुड़ा। बताओ कि वह अब वह किस दिशा की ओर है। आप बताइए कि वो किस दिशा की ओर है। तो ये ऊपर की तरफ है, ये ऐसे गया, फिर ऐसे, फिर ऐसे गया, तो ऊपर की दिशा कौन सी होती है? उत्तर दिशा होती है, अर्थात वह व्यक्ति उत्तर दिशा की ओर है, ठीक है। तो आपने देखा कि इस तरह के क्वेश्चंस को जो है कितनी हम लोग आसानी से इसको जो है हम जो है लगा पा रहे हैं। और आप लोगों को आई होप आप लोगों को बहुत ही आसानी से और सिंपली तरीके से आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। यदि कोई डाउट, यदि कोई कन्फ्यूजन यदि है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर जो है आप कमेंट कर सकते हैं, तो उसका आंसर जो है आपको बता दिया जाएगा। और, और इसके पहले जो है आपको मैं बता दूं कि यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक आपने आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। साथ ही साथ बगल में उसके बेल आइकन है उसको भी आप प्रेस कर लीजिए, ताकि जब कभी भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आपको मिल जाया करेगा। चलिए किसी और दूसरे वीडियो में आप सभी से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।